Bigg Boss season 13 में हुए हादसे पर अब छलका है madhurima tuli का दर्द। madhurima ने एक इंटरव्यू में बताया कि बिग बॉस 13 के बाद उन्हें कुछ प्रोजेक्ट्स ऑफर तो हुए, लेकिन चैनल वालों ने उन्हें लेने से इनकार कर दिया। चैनल ने कहा कि madhurima को हम अभी नहीं ले सकते, madhurima की छवि बहुत नेगेटिव हो चुकी है। madhurima tuli ने इसी पर ही बात करते हुए कहा कि घर के अंदर पहले vishal aditya singh ने मेरे ऊपर पूरे जोर से पानी फेंका था और वो भी मेरे मुंह पर। अगर कोई आपके मुंह पर पानी फेंकेगा, वो भी पूरी जोर से, तो आपको गुस्सा आएगा ही, आप रिएक्ट करेंगे ही। मेरा रिएक्शन बहुत बुरे तरीके से निकला और मैंने वो कर दिया जो मुझे नहीं करना चाहिए था। madhurima ने कहा कि मुझे बिग बॉस सीजन 13 में पार्टिसिपेट करने का अफसोस नहीं, बल्कि मुझे इस बात का अफसोस है कि मैं क्यों अपने गुस्से पर काबू नहीं कर पाई। madhurima ने आगे ये भी कहा कि विशाल और मैं इस सिचुएशन में हम दोनों थे। पहले विशाल ने मेरे ऊपर पानी फेंका था, पहले विशाल ने मुझे पोक किया था, लेकिन इन सब की सज़ा सिर्फ मुझे मिली। जिसे काम नहीं मिला वो सिर्फ मैं थी। एक्ट्रेस ने कहा कि मैं कई बार समझ नहीं पाती हूँ कि क्यों हमारी सोसाइटी में सिर्फ महिलाओं को ही सज़ा मिलती है, सिर्फ महिलाओं को ही दबाया जाता है। बात तो सही है। vishal aditya singh को जहां उसी चैनल पर एक super hit reality show offer हुआ, तो वहीं madhurima tuli को कोई भी काम देने को तैयार ही नहीं। जबकि madhurima गलत थी तो vishal aditya singh भी सही नहीं थे। Final cut news desk.